हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों आपने कई बार महसूस किया होगा कि आपने इंग्लिश में बड़ी मेहनत की, बहुत वर्ड सीखने की कोशिश की, grammar के रूल्स भी सीखने की कोशिश की और फिर भी आपको सेंटेंस लिखने या बोलने में दिक्कत होती है। तो दोस्तों इसका एक बहुत बड़ा कारण है और वो कारण जो है कोई आ, ऐसा नहीं है कि आप उसको सीख ना सकें, बात मामूली ही है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों वो रूल नहीं जानने के कारण, ये बात नहीं जानने के कारण हम ठीक से सेंटेंस इंग्लिश में लिख या बोल नहीं पाते। तो दोस्तों हम आज सीखेंगे word order, यानी शब्दों का क्रम, अर्थात एक वाक्य में शब्दों का क्रम क्या होता है, किस वर्ड के बाद कौन सा वर्ड हमको डालना चाहिए, ये अगर पता चल जाए तो सेंटेंस बनाने में वैसे ही आपको आसानी हो जाएगी और आप बहुत ही आसानी से इंग्लिश को लिख या बोल पाएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आते हैं हिंदी पर। हिंदी पर क्यों आते हैं दोस्तों? क्योंकि हम लोग हिंदी भाषी लोग हैं और हिंदी भाषा या इंडिया में जितनी भी भाषाएं चलती हैं वो हम कोई ना कोई भाषा हम बोलते हैं। अच्छा दोस्तों, हिंदी और भारत की दूसरी जितनी भाषाएं वो उनका जो स्ट्रक्चर है, उनका जो उनमें जो क्रम होता है शब्दों का, वो इस प्रकार से है। पहले उनमें आता है सब्जेक्ट, फिर आता है ऑब्जेक्ट और उसके बाद आता है वर्ब। सब्जेक्ट दोस्तों काम करने वाला, सेंटेंस में जो काम करता हुआ दिखाई पड़े वो सब्जेक्ट है। ऑब्जेक्ट जिस पर काम का असर पड़ रहा हो सेंटेंस में वो ऑब्जेक्ट है, और जो काम हो रहा है वही वर्ब है, ये तो आप जानते ही हैं। अच्छा दोस्तों उदाहरण से समझते हैं। जैसे यहाँ उदाहरण एग्जाम्पल है, मैं फुटबॉल खेलता हूँ। अच्छा दोस्तों मैं सब्जेक्ट है, आई, फुटबॉल ऑब्जेक्ट है, खेलने का असर फुटबॉल पर पड़ा तो ऑब्जेक्ट हो गया। आई फुटबॉल और खेलना, खेलता हूँ यानी खेलना यानी वो क्रिया है प्ले। तो इंग्लिश में इसको ऐसे तो नहीं बोलते, लेकिन हिंदी में ऐसे बोलते हैं मैं फुटबॉल खेलता हूँ। अगर इसको सीधे सीधे हर शब्द का ट्रांसलेशन करें तो ये होगा आई फुटबॉल प्ले। तो ऐसे तो नहीं बोलते इंग्लिश, लेकिन चूंकि बचपन से हमारे दिमाग में यही स्ट्रक्चर बैठा हुआ है हिंदी वाला या दूसरी भारतीय भाषाओं वाला, इसलिए हमको इंग्लिश में सेंटेंस बनाने में दिक्कत होती है। दूसरा उदाहरण देखते हैं दोस्तों। दूसरा उदाहरण है उसे इंग्लिश आती है। यहाँ आने का मतलब होगा नो यानी जानना, तो उसे सब्जेक्ट है, इंग्लिश ऑब्जेक्ट है, आती है यानी वो जानता है इंग्लिश, तो वो वर्ब हो गया। तो दोस्तों जो हिंदी का स्ट्रक्चर है वो है subject plus object plus verb. अब हम आते हैं इंग्लिश पर। अच्छा दोस्तों इंग्लिश जो है, अब हिंदी और इंग्लिश में बहुत बेसिक डिफरेंस है। हिंदी भारतीय लोगों की भाषा है, हम लोग भारत में रहते हैं जो एशिया में है। अंग्रेजी अंग्रेज़ों की भाषा है, इंग्लैंड और अमेरिका, इंग्लैंड यूरोप में है, अमेरिका एक अलग ही महादेश है। तो स्वाभाविक है कि सब कुछ अलग अलग होगा। हिंदी जैसे हम लोग उनसे अलग दिखते भी हैं, खाना भी हमारा अलग है, उनका भी अलग है, तो ऑब्वियसली भाषा भी अलग होगी, grammar के रूल्स भी अलग होंगे। तो दोस्तों इंग्लिश को इंग्लिश के हिसाब से सीखना पड़ेगा। इंग्लिश में क्या word order है दोस्तों ये सीखते हैं। शब्दों का क्रम इंग्लिश के सेंटेंस में क्या होता है। तो इंग्लिश में दोस्तों पहले आएगा सब्जेक्ट, फिर आता है वर्ब और फिर आता है ऑब्जेक्ट। अब इसी सेंटेंस को मैं फुटबॉल खेलता हूं को अगर इंग्लिश में कहा जाए तो ये बनेगा I play football.
I play football, I subject है, प्ले वर्ब है, क्रिया खेलना, फुटबॉल जिस पर असर पड़ा ऑब्जेक्ट। तो दोस्तों आप देख रहे हैं। अच्छा दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं दोस्तों, उसे इंग्लिश आती है, उसे ही आती यानी वो जानता है इंग्लिश को, नोज इंग्लिश। अब आप, आपने देखा दोस्तों कैसे सेंटेंस बदल गया। तो हिंदी में ऐसे बोलना, इंग्लिश में ऐसे बोलना। अब होता क्या है, हमसे गलती क्यों होती है? गलती इसलिए होती है कि हम जैसे ही इंग्लिश बोलना शुरू करते हैं तो हम इस स्ट्रक्चर के हिसाब से, इस word order के हिसाब से हम इंग्लिश बोलना शुरू करते हैं या बोलने की कोशिश करते हैं, और इसीलिए हमसे गलती हो जाती है। तो आपको क्या याद रखना चाहिए कि जब भी आप इंग्लिश में लिखें या बोलें तो आपको सब्जेक्ट के तुरंत बाद आपको वर्ब रखना चाहिए। सब्जेक्ट के बाद ऑब्जेक्ट रखेंगे तो आपका सेंटेंस गलत हो जाएगा। सब्जेक्ट के बाद वर्ब और उसके बाद ऑब्जेक्ट, ये याद रहेगा दोस्तों आपको। तो ये है एस ओ वी हिंदी या भारत की कोई भी भाषा, English S V O, S O V S V O, ये याद रखना है दोस्तों, S O V S V O. अच्छा दोस्तों ये दोनों तो हम समझ गए। अब हम आते हैं कि अगर हमको ऑब्जेक्ट के बाद भी कोई वर्ड लिखने की जरूरत पड़ जाए सेंटेंस में, ऐसे भी तो सेंटेंस होते हैं, लंबे लंबे सेंटेंस होते हैं, तब क्या ऑर्डर होना चाहिए, तो वो मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों अगर ऐसा आपको सेंटेंस मिल जाए जिसमें ऑब्जेक्ट के बाद भी आपको कोई दूसरा वर्ब डाल, कोई दूसरा वर्ड डालना है, तो उसका स्ट्रक्चर मैंने यहाँ पर लिख दिया है। तो आपको क्या करना चाहिए, पहले सब्जेक्ट, फिर वर्ब, फिर ऑब्जेक्ट, इतना तो हम सीख ही चुके हैं। उसके बाद अगर उस वाक्य में स्थान दिया हुआ है, जगह भी मेंशन की हुई है, तो आपको प्लेस देना चाहिए पहले, और अगर टाइम भी है तो उसके बाद आपको टाइम देना चाहिए। यानी कि subject, verb, object, place and फिर टाइम। इसका एक एग्जाम्पल बनाया दोस्तों ने, जैसे I met her at the party, place जगह का नाम हो गया स्थान का, टाइम यस्टरडे कल मिला। आप इसको यहाँ जो एकदम टाइम होता है तीन बजे चार बजे वो भी लिख सकते हैं। I met her at the party at four o'clock, उससे फर्क नहीं पड़ता। समय बताने वाले जितने भी शब्द हैं, चाहे वो अंकों में हो चाहे शब्दों में हो, आप कैसे भी लिख सकते हैं। तो दोस्तों ये याद बात रखनी है कि जब हमने ये सीख लिया उसके बाद कि subject plus verb plus object, उसके बाद प्लेस देना है आपको और उसके बाद आपको टाइम देना है। आप चाहे तो दूसरा एग्जाम्पल भी लिख सकते हैं, जैसे I will meet her at the park tomorrow, मैं कल उससे पार्क में मिलूंगा। जैसा भी सेंटेंस हो, एक बार स्ट्रक्चर समझ लेने के बाद आदमी कोई भी सेंटेंस खुद से बना सकता है। तो दोस्तों इस प्रकार से अगर आपने स्ट्रक्चर को ठीक से सीख लिया और इंग्लिश लिखते या बोलते वक्त अगर आपने इस नियम का पालन कर लिया तो आपकी मिस्टेक्स जो है वो बहुत कम हो जाएंगी, नहीं के बराबर। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आगे से आप इसी प्रकार से अपने सेंटेंसेस को बनाएंगे और आज की क्लास से आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। अगर आज आपको क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि सब लोगों को इसका फ़ायदा हो और आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशंस तुरंत मिल जाए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, मेरे साथ आप हमेशा इतना टाइम देते हैं और नई चीज़ सीखते हैं। हम लोग फिर अगली क्लास में एक कोई नई चीज़ सीखेंगे। अगर कोई ऐसा टॉपिक है जो आप सीखना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि मैं उस पर एक वीडियो बना दूं, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख देंगे तो मैं एक वीडियो उस पर भी बना करके आपको दे दूंगा। थैंक यू वेरी मच, हम लोग जल्दी मिलते हैं। Bye bye.